Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आप लोगों से एक शिकायत है कि आप लोग वीडियो देख तो रहे हैं हजारों की तादाद में, लेकिन 500 लाइक भी नहीं पहुंचा पा रहे हैं, जो कि बहुत दुख की बात है। मुझे बहुत ज्यादा दुख होता है ये सब देख के। तो इसलिए दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज दोस्तों वीडियो को कम से कम 500 लाइक तो पहुंचाइएगा, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का जो प्रस्ताव है वो किसने रखा था? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा option number A, Jawaharlal Nehru. यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आय क्या है, जल्दी बताओ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जीडीपी जो है वो बहुत ज्यादा नीचे चली गई, तो इस तरीके के जो अर्थशास्त्र के जो क्वेश्चन है ना ये इंपॉर्टेंट बन जाते, इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा बार बार, ठीक है ना। तो जल्दी बताओ कि राष्ट्रीय आय क्या है। तो अगर हम बात करें दोस्तों राष्ट्रीय आय की, तो राष्ट्रीय आय जो है ये यह एक वर्ष में किसी देश में उत्पादित सभी वस्तुओं तथा सेवाओं का धन मूल्य है। यानी कि इस क्वेश्चन का भी पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि अनिवार्य बचत का संबंध किससे है, जल्दी बताइए। अनिवार्य बचत का संबंध किससे है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा कीमतों में बढ़ोतरी के परिणाम स्वरूप खपत की कमी, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मानव में एक बॉल तथा सॉकेट जॉइंट का एक उदाहरण है, जल्दी बताओ। बॉल और एक सॉकेट सॉकेट जॉइंट का उदाहरण तो कौन है? तो ये कमर का जो जोड़ है ये बॉल और एक सॉकेट जॉइंट का उदाहरण है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। सबसे पहले कौन सी घटना घटी थी? अच्छा, ये तभी बता पाओगे कि जब आपकी सारी घटनाओं का कालक्रम आपको पता होगा, तभी तो आप बता पाओगे ये वाला क्वेश्चन है ना। तो अब बताओ, देखो दांडी मार्च ये आपकी 1930 में हुई थी, मैं सामने लिखते जा रहा हूं तो आप लोग आराम से समझ जाओगे। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 यानी कि 1942, ठीक है। उसके बाद साइमन कमीशन ये 1928 में आया था भारत, ठीक है। गांधी इरविन समझौता 1931 में, ठीक है। अब बताओ सबसे पहले कौन सी घटना घटित होएगी? तो आप सभी लोग जानते हैं कि भैया जो सबसे कम वर्ष होगा 1928, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। आहार नाल एक लंबी नली है जो फिल इन the blanks विस्तारित है, जल्दी बताओ। आहार नाल जो है वो एक लंबी नली है जो कि मुंह से गुदा तक जो है ये विस्तारित है, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुसूचित दल बदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है? जल्दी बताओ, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? दसवीं अनुसूची। चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। और इसे बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में जोड़ा गया था। और बावनवां संविधान संशोधन हुआ कब था? 1985। तो ये भी आप याद कर लो, बावनवां संविधान संशोधन और 1985, ये दोनों ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इसलिए बता रहा, ठीक है। उच्च वोल्टेज अनुप्रयोग के लिए किस प्रकार का इंसुलेटर उपयोग करते हैं? तो किस प्रकार का इंसुलेटर उपयोग करोगे आप? तो आपका सही आंसर हो जाएगा निलंबन प्रकार का। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका निम्नलिखित में से किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण सबसे अधिक होगा? तो देखो सबसे अधिक गुरुत्वाकर्षण जो है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? ध्रुवों पर। सबसे कम कहाँ पर देखने को मिलेगा? भूमध्य रेखा पर। सबसे मतलब सबसे ज्यादा हो गया, सबसे कम हो गया, और शून्य कहाँ देखने को मिलेगा? पृथ्वी के केंद्र पर। तो ये तीनों ही क्वेश्चंस बनते हैं। चमगादड़ निम्नलिखित में से किस कारण में अंधेरे में उड़ सकते हैं? तो किस कारण में अंधेरे में उड़ सकते हैं? क्योंकि ये पराश्रव्य ध्वनियों का, ध्वनि तरंगों का प्रयोग करते हैं। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा बच्चों? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि कृष्ण का विकिरण उच्चतम अवस्था तक पहुंचने पर तरंग दैर्ध्य कैसा होता है? तो तरंग दैर्ध्य जो है वो हमेशा तापमान बढ़ने पर घट जाता है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। मूंगे की चट्टान के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित किया? तो किसको किया? तो आपका सही आंसर हो जाएगा कच्छ की खाड़ी, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? जल्दी बताओ। तो कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। देखो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार जो कि अनुच्छेद उन्नीस एक में भारत में विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है, ठीक है, ये केवल और केवल इंडियन सिटीजन के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि मुख्य आयरन और स्टील उद्योग किस पठार में स्थित हैं? तो किस पठार में स्थित हैं? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका छोटा नागपुर का पठार। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि विश्व का एकमात्र व्यापी राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? जल्दी बताओ। तो कौन सा है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा मणिपुर में। पहला ही ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। व्यापी का मतलब है तैरता हुआ। मणिपुर में है केबिल लामजाओ, ये राष्ट्रीय पार्क है जो कि विश्व का एकमात्र फ्लोटिंग राष्ट्रीय पार्क है, ठीक है ना। और ये लोकटक झील का एक हिस्सा भी है, तो ये भी याद कर लो। भारत, भारत की निम्न नदियों में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? अब देखो जो नदी जो है वो अरब सागर में गिरती है वो एस्चुरी बनाती, ना कि डेल्टा। क्यों? क्योंकि इनको भ्रंश घाटी से ये ढाल ढलान मिल जाती है इनके, ठीक है ना। और डेल्टा जो है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है वो बनाती है। देखो गंगा, गोदावरी, महानदी ये सभी डेल्टा बनाती है। ताप्ती, नर्मदा हो गई, ताप्ती हो गई, माही हो गई, ये सभी जो हैं ये एस्चुरी का निर्माण करती है, ना कि डेल्टा का। तो चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? अब देखो प्रायद्वीपीय भारत की बात हो रही है, यही है ना प्रायद्वीपीय भारत। अब देखो प्रायद्वीपीय भारत की उच्चतम सर, सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो यह अनाईमुड़ाई, ठीक है ना। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और दूसरी अगर बात करें तो दूसरी है दोदा बेटा, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबा समुद्री तट है? तो सबसे लंबा समुद्री तट किसके पास है? गुजरात के पास। सबसे कम किसके पास है? गोवा के पास। तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय मानक समय किस रेखांश पर अपनाया गया? तो भारतीय रेखा मानक समय किस रेखांश पर अपनाया गया? तो ये अपनाया गया साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया? गीता रहस्य, तो ये किसके द्वारा लिखा गया? तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number B, Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak के द्वारा लिखा गया। भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की गई थी कब? जल्दी बताइए। प्रांतीय स्वायत्तता, तो भारत में प्रांतीय स्वायत्तता की जो शुरुआत है ये भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा की गई थी, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में आसरा योजना कब लागू की गई? जल्दी बताओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए आपको देखने को मिल रहा। तो उत्तर प्रदेश में आसरा योजना जो है ये 2013 में लागू की गई थी। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। जनवरी 2013 में राज्य मंत्री परिषद ने आसरा आवास योजना के क्रियान्वयन के लिए प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी। इस योजना का संचालन नगरीय रोजगार व गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम विभाग द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती? जल्दी बताओ, 50 बार पढ़ा चुका। तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number B, Tharu. Next question से आपका कि कानपुर के गदर का नेतृत्व किसने किया था? अब देखो गदर का मतलब है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से, तो कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उसका नेतृत्व किसने किया था कानपुर में? तो ये किया था नाना साहब ने। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? जल्दी बताओ। निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा कॉलवर्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे पहले आए थे? तो सबसे पहले आपके पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए थे, फिर अंग्रेज, फिर फ्रांसीसी। तो सबसे पहले तो पुर्तगाली आए थे, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। और कौन आया था? वास्को डी गामा। कब?
फोर्टीन नाइनटी एट, ठीक है ना। भारत के किस मुगल साम्राज्य की नींव निम्नलिखित में से किस लड़ाई के परिणाम स्वरूप पड़ी? तो आपका सही आंसर हो जाएगा पानीपत की प्रथम लड़ाई, जो कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी। मुगल सल्तनत की स्थापना बाबर ने ही की थी। बाबर ने पानीपत के पहले युद्ध में इब्राहिम लोदी को मार गिराया था और ये कब हुआ था? 1526 में हुआ था, ठीक है। तो सारे ये आपको पॉइंट पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? मुगल सराय, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। बाजार विनियमन प्रणाली आरंभ की गई थी किसके द्वारा? तो देखो बाजार विनियमन प्रणाली जो है किसके द्वारा आरंभ की गई थी? ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा प्रारंभ की गई थी, ठीक है। हर क्षेत्र के लिए अलग बाजार होता था और इसने मूल्य नियंत्रण प्रणाली भी शुरू की थी। इसमें क्या होता था, लगभग इसके शासन के 20 वर्ष में किसी भी वस्तु का मूल्य जो है ना बढ़ा था ना घटा था, जो कि काफी अच्छी बात थी। किस चोल शासक ने नई राजधानी गंगई कोड चोलपुरम का निर्माण किया था? तो किसने किया था? तो ये किया था आपका राजेंद्र फर्स्ट ने। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शक संबंध किसने और कब स्टार्ट किया था? तो देखो शक संबंध की जो शुरुआत है ना, ये आपकी 78 ईसा पूर्व हुई थी और किसने की थी? तो ये की थी आपकी कनिष्क ने, यानी कि इस क्वेश्चन का 78 ईस्वी में, ईसा पूर्व नहीं 78 ईस्वी में, और किसने की थी? ये कनिष्क ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? जल्दी बता दो। तो उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है? कथक। तीसरा ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? जल्दी बताओ। मगध के उत्थान के लिए आपको ऑप्शंस नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पर कट गया, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूं, बिंदुसार, अजातशत्रु, बिंबिसार और वासुदेव। जल्दी बताओ। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा आपका बिंबिसार, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? जल्दी बताओ। प्रथम बौद्ध परिषद, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन राजगृह में आयोजित की गई थी। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट और सिंपल क्वेश्चंस, और इस क्वेश्चंस का आंसर मैं नहीं आप लोग बताएंगे, ठीक है। और कल की वीडियो में मैंने आपसे क्या क्वेश्चंस पूछा था? कल मैंने आपसे पूछा था कि वंदे भारत जो ट्रेन है वो कहां से कहां तक चली? नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य। लगभग सभी लोगों ने सही आंसर दिया था और इस क्वेश्चंस का आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।